चलिए आज हम बनाते हैं आंवले का मुरब्बा। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ पम्मी, मेरी रसोई में आप सबका स्वागत है। तो चलिए हम मिलके बनाते हैं। तो ये देखिए, मैंने ले लिया है, ये 500 ग्राम आंवला है और इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। ये देखिए एकदम फ्रेश फ्रेश आंवला है। और ये एक कढ़ाई पे पानी गर्म हो रहा है तो उसके ऊपर हम डाल देंगे ये जाली वाला थाली। अगर आप चाहे तो कुछ नहीं है ना तो आप आटा छन्नी भी डाल सकते हैं, उस पर भी अच्छे से पक जाएगा। इसे हमें उबालना नहीं है, उबालने के बाद जो जितना भी है होता है ना, जो भी अच्छा गुण होगा ना आंवले का, सब निकल जाएगा पानी में। तो ये देखिए हम इसे चेक कर लेते हैं। तो लगभग ये दस मिनट हो गया है पकते हुए, ये आंवला अच्छे से सॉफ्ट हो गया। अब हम इसे निकाल लेंगे। अभी आंवले का सीज़न है ना, मार्केट में इतना अच्छा आंवला मिल रहा है। तो ये देखिए ऐसे करके हम इसमें दबा दबा के जो है ना छेद कर देंगे। इससे होगा क्या, जो भी चाशनी रहेगा ना वो अंदर तक जाएगा, फिर उसका टेस्ट और भी अच्छा लगेगा खाने में। तो ये मैंने एक कटोरी ले लिया है गुड़, गुड़ को मैंने क्रश कर लिया है। आप चाहे तो मिश्री डाल के या चीनी डाल के कैसे भी बना सकते हैं, लेकिन गुड़ वाला ये ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो इसमें हम डाल देंगे ये दो चमचा पानी, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, सिर्फ गुड़ जितने में मेल्ट हो जाए। ये देखिए गुड़ अच्छे से जो है पिघलने लगा है, बस थोड़ा सा गुड़ अच्छे से पिघल जाए फिर, फिर हम इसमें आंवला डाल देंगे। ये गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें ये सारे आंवले को डाल देंगे। आप amla achar बना के, चटनी बना के, या आप murabba या जूस बना के, जैसे भी करके आप आंवला ले सकते हैं। ये बहुत ही फ़ायदा करता है। ये देखिए अब हम इसमें डाल देंगे वन टीस्पून जो है का, ये काला नमक और वन टेबलस्पून भुना हुआ जीरा पाउडर, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। ये बहुत ही टेस्ट, इसका इतना मस्त टेस्ट आएगा ना, एक बार आप बना के खाइए फिर आप तो हमेशा ही बना के खाएंगे। ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। अब हम इसे जो है मिला के और ढक के लगभग दस मिनट पकने देंगे। ये पूरा पकने में जो है ना इसका तो लगभग बीस से पच्चीस मिनट लग जाता है। बीच बीच में ढक्कन हटा के और इसे ऐसे ही चला देंगे। और जितना ये पकता जाएगा ना, इसका चाशनी उतना ही पतला होता जाएगा और ट्रांसपेरेंट होता जाएगा। देखिए आंवला भी एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गया है और कितना अच्छा दिखने लगा है, पूरा शाइन कर रहा है। एक आप लोग ऐसे ही बनाइए आंवला का ये मुरब्बा, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और थोड़ा सा देखने में भी काला काला लग रहा है ना, ये गुड़ डाला हुआ है इसीलिए। देखिए हम इसमें निकाल लेते हैं और इसे थोड़ी देर ठंडा होने देते हैं, फिर हम तोड़ के दिखाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी बनता है और इसका जो ये मुरब्बा खा के जो चाशनी ये बचेगा ना, ये तो और भी मस्त लगता है खाने में।
ये देखिए कि ये कितने अच्छे से अंदर तक पूरा सॉफ्ट हो रखा है, पूरा ही पका हुआ है। आप लोग एक बार बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। Okay, bye.